नमस्कार, मैं सचिन राठौर, आप देख रहे हैं News World India. शुरुआत करते हैं फटाफट खबरों की। बस्ती के डी एम रवीश कुमार गुप्ता ने जी जी I S की क्लास बारह छात्रा की साक्षी को एक दिन के लिए डी एम बनाया। साक्षी ने फरियादियों की समस्याएं सुनी और संबंधित अधिकारियों को निस्तारण के आदेश दिए। साक्षी ने कहा कि वो सिविल सर्विस में जाना चाहती हैं और डी एम की कुर्सी पर बैठकर बहुत ज़्यादा गर्व महसूस कर रही हैं।
किस क्लास में पढ़ रही हैं आप?
मैं कक्षा बारह की छात्रा हूँ।
तो आज जिला अधिकारी बनी हैं, आज लोगों की समस्याएं सुनी हैं, कैसे किस तरीके से सुनी है समस्या आप?
मैंने इन लोग की समस्या सुनी है कि कुछ जो कुछ अधिकारी हैं उन उनकी जो समस्या है वो कुछ जिलाधिकारी को निर्देश करके जिस विभाग के हैं उनको यह बता जो इस विभाग के अधिकारी हैं उनको ये निर्देश दूँगी कि इनकी समस्या जल्द से जल्द व्यवस्थित ढंग से इनकी समस्या पूर्ण करें।
फिरोजाबाद में पंद्रह साल कुमारी मधु को थाना नगला सिंधी का थाना प्रभारी बनाया गया, जो कि रामरती इंटर कॉलेज की कक्षा ग्यारह की छात्रा हैं। उसे थाना भ्रमण कराया गया और थाना की कार्यप्रणाली के बारे में जानकारी दी गई। मधु ने जनसुनवाई की और संदिग्ध व्यक्तियों की भी जांच की।
क्या नाम है आपका?
मधु कुमारी।
मधु कुमारी जी, जो थाना नंगला सिंगी में आपको एक दिन का थाना प्रभारी बनाया गया है, कैसा महसूस हो रहा है और पुलिस को किस तरीके का जनता के प्रति न्याय करना चाहिए?
पुलिस को बहुत सावधानी से उनकी रक्षा करने के लिए उनका एक एक अक्षर उनके लिए बहुत प्रभाव पड़ जाता है, क्योंकि जनता उन्हें समझती नहीं है। क्योंकि जनता ये समझती है कि लालच में आकर पुलिस ये करती है, वो करती है और क्या कहते हैं।
गोंडा जिले के तरबगंज थाना क्षेत्र में बैसलमेर बाजार में एक बंद मकान में अवैध पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट हो गया, जिससे दो लोगों की मौत हो गई और तीन अन्य लोग घायल हो गए। घायल लोगों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनकी हालत नाजुक बताई गई। मामले की जांच की जा रही है और फिलहाल एस पी ने कहा कि दोषियों के खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई की जाएगी।
पहले बेलसर के डीहा गांव में फायर क्रैकर्स बनाते हुए कुछ लोग ब्लास्ट के कारण घायल हुए हैं, बर्न इंजरी हुई है उनमें, जिसमें कि करीब पाँच मरीज़ यहाँ पर आए हैं। अयाश सन ऑफ दोस्त मोहम्मद सत्रह साल, करीब seventy to eighty percent burn है, काफ़ी सीरियस इंजरी है। दूसरा है कृष्ण कुमार चौबीस साल, son of Chhabile, forty to fifty percent burn है। और तीसरा इश्तिहाक सन ऑफ नक्कू तीस साल, इसकी भी अराउंड फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा बर्न है।
पुरानी बस्ती थाना क्षेत्र में करणखास गांव में प्रेमी जोड़े के शव मिलने से सनसनी फैल गई। दोनों ने संदिग्ध परिस्थितियों में अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। प्रेमी जोड़ा आपस में रिश्ते की चाचा भतीजी थी और उनके बीच कई सालों से प्रेम प्रसंग चल रहा था। पुलिस ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मामले की पुलिस जांच कर रही है।
दिनांक सात अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को थाना पुरानी बस्ती जनपद बस्ती के प्लास्टिक कॉम्प्लेक्स क्षेत्र से पुलिस को एक सूचना प्राप्त हुई। पी आर बी पर यह सूचना आई कि थाना क्षेत्र के ग्राम कड़र खास में दो व्यक्ति जो आपस में चाची और भतीजे का जिनका संबंध था, उन्होंने जहर खा लिया है। इस सूचना पर तत्काल मौके पर पुलिस पहुंची। दोनों वहां मृत अवस्था में थे। उनके परिजनों से बातचीत की गई। उनके द्वारा बताया गया कि बीती हुई रात में उन्होंने सल्फास या इस प्रकार का कोई जहरीला पदार्थ खा लिया था, जिसके कारण उनकी मृत्यु हुई। मौके पर तत्काल फॉरेंसिक टीम द्वारा साक्ष्य संकलन किया गया। पुलिस टीम द्वारा पंचनामा, पोस्टमार्टम की अन्य कार्रवाई कराई गई। इस संबंध में परिजनों से जानकारी की जा रही है घटना का क्या कारण था। जो भी कारण प्रकाश में आते हैं, जो भी साक्ष्य आते हैं, उस आधार पर आवश्यक विधिक कार्रवाई कराई जाएगी।
केंद्रीय राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल ने अमरोहा जुमरी में स्थित ग्राम समाज जनसेवा जामा भंडारी फिलिंग स्टेशन में उद्घाटन किया। इस अवसर पर उन्होंने भगवान बुद्ध की प्रतिमा भेंट कर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में अपना दल इसे एस प्रदेश उपाध्यक्ष अनिल सिंह, प्रधान अमरदीप सिंह और अन्य ग्रामीण लोग मौजूद रहे। गांधी पार्क थाना इलाके में शीशिया पेड़ में ए सी के कंप्रेसर फटने से दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। परिजनों ने उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया, लेकिन हालत गंभीर होने पर उन्हें जे एन मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया। कासगंज में प्राथमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक हरेंद्र की फोटो सोशल मीडिया पर शराब पीते हुए वायरल हो गया। फतेहपुर गांव में शिक्षक पर आरोप है कि स्कूल खुलने के बाद शराब पीते लगते हैं। फोटो में वायरल होते ही शिक्षा विभाग में हड़कंप मच गया और बी एस ए में उन्हें निलंबित करने की जांच का आदेश दिए।
बी एस साहब एक जो है फोटो वायरल हुआ है शराब पीते हुए, क्या कार्रवाई अब तक हुई है?
सर, एक शिक्षक का फोटो वायरल हुआ है।
शिवपुरा ब्लॉक में ये शिकायत आई जी आर एस में भी आई थी, तहसील समाधान दिवस में भी ये शिकायत आई, जिसके क्रम में खंड शिक्षा अधिकारी शिवपुरा द्वारा मौके पे जांच की गई और जांच में जो शिकायत थी उसको उन्होंने पुष्टित होते हुए हमारे पास आख्या अपनी भेजी। उस आख्या को देख के प्रथम दृष्टया उस शिक्षक को निलंबित कर दिया गया है और विभागीय कार्रवाई संस्तुत की गई है और बाकी की कार्रवाई विभागीय कार्रवाई जो जांच की आगे रिपोर्ट आएगी उस पर किया जाएगा, लेकिन तत्काल के क्रम में उस शिक्षक को निलंबित कर दिया गया।
बस।
फिरोजाबाद में समाजवादी पार्टी के लोगों ने आज के नरसिम्हा में इलाके में इस्लाम धर्म के पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ अमरावती टिप्पणी करने पर विरोध में जिलाधिकारी कार्यप्रणाली पर राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा।
दिया गया है, किस तरह का क्या?
देखिए, जो यति नरसिंहानंद नाम का साधु है, उसने हुजूर की शान में, रसूल की शान में बहुत गंदे शब्दों से गुस्ताखी की है।
जिसको भारत का अमन पसंद नागरिक, अकेले मसला मुसलमान का नहीं है, जो भारत को आगे बढ़ते देखना चाहते हैं, जो भारत में भाईचारा चाहते हैं, भारत में मोहब्बत चाहते हैं, प्यार चाहते हैं।
मिर्जापुर में उड़द की बरी खाने से दो लोगों की मौत हो गई, चार की हालत गंभीर है और अस्पताल में इलाज चल रहा है। मृतक और घायल एक ही परिवार के रहने वाले हैं। फूड पॉइजनिंग से मौत होने की आशंका बताई जा रही है, जबकि खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन विभाग की टीम सैंपल लेकर जांच में जुटी है। देहात कोतवाली के टिकापुर मसारी गांव की घटना। उन्नाव से खबर है, जहां आगामी दिवाली पर्व को देखते हुए जिला में सुरक्षा के कड़े इंतजाम सुनिश्चित करने के लिए प्रशासन ने पटाखों की दुकानों पर छापेमारी शुरू कर दी। छापेमारी का उद्देश्य दुकानों में पटाखों के भंडारों और आग बुझाने के उपकरणों की स्थिति को जायजा लेना है, ताकि सुरक्षा मानकों का पालन सुनिश्चित किया जा सके।
आगामी त्योहारों को देखते हुए पटाखों की दुकान की जांच की जा रही है, किस तरह अभियान चलाया जा रहा है?
श्रीमान जिलाधिकारी महोदय का एक आदेश प्राप्त हुआ है, जिसमें अब जो भी आतिशबाजी की दुकानें हैं उनको देखें, उनमें जो नियम के अनुसार अग्निशमन व्यवस्था या अन्य जो बिंदु हैं वो हैं कि नहीं, यदि कोई इस तरह की दिक्कत है तो उनके बारे में जो है रिपोर्ट की जाए। तो आज नायब तहसीलदार मैडम के साथ ये निरीक्षण हुआ तीन चार दुकानों का, और उसमें लगभग सभी दुकानों में अग्निशमन सुरक्षा व्यवस्था या अन्य जो।
फिरोजाबाद में झोला छाप डॉक्टरों के खिलाफ चल रहे अभियान के तहत आखिरी भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन ने जिलाधिकारी कार्यालय पर ज्ञापन सौंपा। जिलाध्यक्ष धर्मेंद्र यादव ने नेतृत्व में सौंपा गए रजिस्टर में फार्मेसी में परेशान न करने की मांग की। फार्मास्यूटिकल्स ने सरकारों के अभियान का समर्थन किया।
आई है, क्या मामला है?
मैं जिलाध्यक्ष धर्मेंद्र यादव, फिरोजाबाद, स्वास्थ्य विभाग से हैं।
किस विभाग से?
हम लोग फार्मासिस्ट हैं। अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन जो है, हम उसके पदाधिकारी हैं और हम लोग यहाँ ज्ञापन देने आए हैं। जो सरकार द्वारा अभियान झोला छाप डॉक्टरों के प्रति अभियान चलाया जा रहा है, उसके लिए हम लोग ज्ञापन देने आए हैं।
क्या मांग है ज्ञापन में आपकी?
हमारी मांग जो है सरकार से है कि जो झोला छाप डॉक्टरों के प्रति अभियान चलाया जा रहा है, हम उसका समर्थन करते हैं, लेकिन हम लोग झोला छाप की श्रेणी में नहीं आते हैं, इसलिए हम लोगों का थोड़ा सरकार ध्यान रखे और हम लोगों के प्रति जो कार्रवाई की जा रही है वो कार्रवाई न की जाए।
कासगंज में दलित अधेड़ व्यक्ति की खुदकुशी कर दी, जबकि परिजनों का आरोप है कि बीती देर रात रामलीला देखने के दौरान ऑफ ड्यूटी दो सिपाहियों ने मृतक के साथ पिटाई की शुरू की थी और रमेश ने अपनी जान दे दी। पुलिस ने शव का पंचनामा और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विशाल कुमार है, मैं आज़ाद समाज पार्टी से जिलाध्यक्ष हूँ कासगंज से।
ये जो घटना हुई है ये क्या है पूरा मामला?
देखिए, एक सूचना हमें सुबह प्राप्त हुई सात बजे। मैं बताया कि एक दलित समाज के व्यक्ति हैं रमेश दिवाकर, उनके साथ कल रामलीला वहाँ गांव में हो रही थी। वो रामलीला में वहाँ बैठे हुए थे मंच पे। वहाँ एक हेड कांस्टेबल विक्रम सिंह वहाँ पे आए, किसी के इशारे पर वहाँ पे उनको उतार के वहाँ उस भीड़ सभा में वहाँ उनके साथ मारपीट की, जिससे वो उनको बड़ा दुख हुआ कि वो एक सम्मानीय व्यक्ति थे पूरे गांव के, तो बड़ा दुख हुआ उनको, लगा कि मेरे आत्मसम्मान को ठेस पहुंची है। उन्होंने वहाँ घर जाके फांसी लगा ली और।
कुशीनगर में मां दुर्गा की प्रतिमा को लेते समय विवाद हुआ, जिसके बाद पथराव किया गया। मुस्लिम समाज के लोगों ने पथराव का आरोप है, जिससे शेर और प्रतिमा क्षतिग्रस्त हुई और कई लोग घायल भी हुए। पुलिस ने सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचकर भीड़ को नियंत्रित किया और कई लोगों को हिरासत में लिया गया। भदोही में आबकारी विभाग में देशी शराब की दुकान पर छापेमारी की गई, जहां पर बाईस शराब की पाउंड पानी मिलकर बेच रही थी। अनुज्ञापी समेत दो लोगों के एफ I R दर्ज की गई और एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया। ज्ञानपुर कोतवाली के सरसीगंज गांव में हुई इस घटना कार्रवाई की जांच की जाएगी। जिला आबकारी अधिकारी ने कठोर कार्रवाई की चेतावनी दी। झांसी में मुस्लिम समाज के यति नरसिंहानंद पर पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ विवादित बयान देने का मुकदमा दर्ज कराने का रासुका लगाने की मांग की। जमीयत उलेमा हिंद ने डेलीगेशन ने एस एस पी को प्रार्थना पत्र सौंपा। इस मामले में सी एम योगी को भी जाति धर्म पर टिप्पणी बर्दाश्त न करने की बात कही थी। उन्नाव में शातिर महिलाएं लाखों की चांदी लूट कर रफू चक्कर हो गई। दुकान पर ग्राहक बनकर आई महिलाओं ने चार लाख रुपए से ज्यादा की चांदी चुराई, जो सी सी टी वी में कैद हो गया और पुलिस मामले भी जांच कर रही है। घटना सफीपुर कोतवाली क्षेत्र के कस्बे की है। वन विभाग ने अवैध तस्करी के खिलाफ छापेमारी के दौरान पचास टन लीसा के भरा ट्रक पकड़ा। रविवार की सुबह सिमली गदवाल हाईवे में कार्रवाई की गई, जिसमें ट्रक चालक फरार हो गया। वन क्षेत्रकारी अखिलेश भट्ट ने नेतृत्व में टीम ने वाहन को जब्त कर लिया और वन अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया।
वन अपराधों की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत पश्चिमी पिंडर रेंज नारायणबगड़ की संयुक्त टीम द्वारा रविवार छह अक्टूबर को चार बज के पैंतालीस मिनट के आसपास आमसौड़ में एक वाहन को इंटरसेप्ट किया गया। यह ट्रक संख्या यू के अट्ठारह C A three six eight five पचास टीन लीसा के अवैध रूप से अभिवहन करे किया जा रहा था इसमें। और इसके बाद जो ट्रक को रोकने के पश्चात वाहन चालक अंधेरे का फ़ायदा उठाकर भाग गया। और इसके पश्चात ये अवैध रूप से वन उत्पाद का अभिवहन करने पर ट्रक संख्या यू के अट्ठारह C A three six eight five को माल समेत जब्त करके आगे की कार्रवाई की जा रही है। इसमें भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस के तहत मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है और आगे की विधिवत कार्रवाई चल रही है।
राजस्थान पर्यटन विकास निर्माण और हुडको के बीच चार सौ पंद्रह करोड़ रुपए की दीर्घकाल ऋण के लिए सोमवार को एम ओ यू पर हस्ताक्षर हुए। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने इस पर्यटन विभाग के लिए महत्वपूर्ण बताया, जबकि हुडको के सुधीर भटनागर ने कहा कि ये ऋण राजस्थान में पर्यटन सुविधाओं के नवीनीकरण को मदद करेगा। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए News World India.